अनेक मित्रों ने ऐसे प्रश्न किये कि कोरोना बीमारी पर विजय प्राप्त करने के बाद जो लोग स्वस्थ हो गए हैं उन्हें किस प्रकार का योगा प्यास करना चाहिए योग किस तरह से उनकी साहिता कर सकता है क्योंकि मान्शिक रूप से भी वो पूर्ण रूप से सुद्रिड अभी नहीं है और शारीरी रूप से भी कमजोरी महसूस कर रहे हैं तो मैं आज आपको बताऊंगा कि किस प्रकार का योगा प्यास आपको पूर्ण पुनहें पहले जैसा स्वास्थ बना सकता है और कुछ खाने पीने का आप अपनी तरफ से ध्यान रखें जो है कच्चा खाना सलाद फल फ्रूट इसको ज़्यादा सेवन करें और पका हुआ खाना कम खाएं जो कि आपके स्वास्थे लाप देने वाला होगा और अंकुरित दालों का परियोग अधिक से अधिक करें जो है बादाम और काजू को रात को भिगो कर रखें और सुभा उसका सेवन करें कूट कर या चवा कर जैसे भी आप खाना पसंद करें शहद का परियोग करें और चीनी का और नमक का परियोग कम से कम करें और इस योगा अभ्यास क को आप फॉलो करें मुझे उम्मीद है कि लगबग तीन से चार हफते के समय में लगबग एक महीने के समय में आप पूनता स्वास्थे को दोबारा से प्राप्त कर लेंगे चलिए अब अभ्याद शुरू करते हैं अब हम सुरे नमस्कार का प्याद करेंगे सुरे मस्कार में 12 अपर होते हैं और एक अपर 5 सेकंड के लिए रोकने का प्याद करेंगे और अभी बारिश हो रही है लेकिन मैं कोसिज करूंगा कि इसको पूरा करते कूछ कि कि बारिश के बावजूद भी मैंने सौचा की आज का अभ्यास पुरा कर लिया जाए दोनों पेरों को मिलाकर नमस्कार के मुद्रा में खड़े हो अपने परमात्मा का ध्यान करें इश्ट का ध्यान करें गुरू का ध्यान करें लंबी श्वास भरते हुए दोनों हाथों को उपर उठाएं कंदों को ज्यादा से ज्यादा फैलाने की कोशिश करें कमर को पीछे की और मोड़ें लगबग पांच सेकिंड रोकने के बाद वापिस आएं आगे चुकें कोशिश करें माथा कुटनों पर लग जाएं पांच सेकिंड के लिए रोकें सीधा पैर पीछे ले कर जाएं पंजों को ढिला छोड़ दें सांस भरते हुए दोनों हाथ उपर उठाएं पांच सेगिंड के लिए आसन को रोकें वापिस आएं दोनों पैरों को पीछे ले जाएं दोनों पैरों की एडियों को उपर नीचे चलाने का प्रयास करें पैरों की मास पेशियां खुल जाएंगी इस वह आम से फिर सीधा पैर सामने लेकर आएं दोनों हाथों को श्वास के साथ उपर उठाएं पांच सेगिंड के लिए रोकें और गेरे से वापिस आएं दोनों पैरों को परवत आसन में लेकर जाएं इस आसन में भी लगबग पांच से दस सेगिंड रोकने का प्रयास करें गुटनों को मोड़ें, गुटनों को जमीन पर लगाएं कंधों को जमीन पर लगाएं और धेरे धेरे दोनों बाजू सीदे करतें कमर को पीछी की और मोड़ें और कंदों को चोड़ा करें उपर देखें आखें खुली रखें श्वास को बाहर निकालते हुए वापिस आएं बाया पैर दाया पैर सामने लेकर आएं माथा गुटनों पर लग जाएं ऐसा प्रियास करें श्रीर को बिल्कुल धिला छोड़ दें श्वास बरते हुए तीरे धीरे उपर आएं और दोनों हाथों को नमस्कार के मुद्रा में लेकर आएं यह सूर्य नमस्कार का बिल्कुल कम से कम तीन बार करें और तीन बार करने के बाद दोनों पैरों को फैला कर खड़े हो जाएं दोनों हाथों को उपर उठाएं बाई तरफ जुकें लगबग 5 सेकिंड के लिए दाई तरफ जुकें लगबग 5 सेकिंड के लिए धीरे धीरे समय को बढ़ा सकते हैं और सामने की और जुकें उतना ही समय लगबग जैसे अभ्यास आपका बढ़ता जाएगा ये 5 सेकिंड, 25 सेकिंड और 30 सेकिंड में भी बदल जाएंगे कोशिश करें ज्यादा से ज्यादा आगे जुकने की जिसके कमर में दर्द हो वो यह आसन ना करें अभी याद रखें कोशिश यह रहे कि प्रतेक आसन का समय एक जैसा हो रोकने का, अगर आपका समय 5 सेकिंड है तो हरेक आसनको 5 सेकिंड ही रोकने का प्रयास करें, तोनों पैरों को फैला दे, हाथों को फैला दे और बायी तरफ घुड जाएं, बायी तरफ मुडते हुए, पीछे की ओर देखें बापिस आएं, श्वास को बाहर छोड़ते हुए, दाईं तरफ मुड़ जाएं बहुती सरल, लेकिन बहुती लाबदा एक अभ्यास है जिसका निरन तरफ भ्यास आपके शरीर में उर्जा और शक्ती प्रजान करेगा दोनों हाथों को कमर पे लगाएं, और श्वास बरते हुए, पीछे की और जाएं ज्यादा से यादा कमर को पीछे की और मोड़ने का प्रयास करें दीरे दीरे कमर में लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी और श्वास को बाहर छोड़ते हुए वापिस आएं, एक बार दुबारा श्वास को बीतर लें श्वास को बाहर छोड़ते हुए वापिस आएं और आगे चुग जाएं, पाध हस्तासन कंदों को गुटनों के नजदीक लेकर आना है अब दोनों पैरों को पीछे ले जाकर परवतासन में एक पैर को उपर उठाकर रोकना है इससे शरीर में शक्ती बढ़ेगी, बैलन्स बढ़ेगा हाथों में शक्ती बढ़ेगी, बारी-बारी से दोनों पैरों से कर लें इस प्रकार एक-एक हाथ को भी उठा के आप कर सकते हैं एक हाथ कमर पे लगाएं, दूसरा हाथ कमर पे लगाएं वो एक अलग आसन है, फिर कभी बताऊंगा आपको वजरासन में बैठ जाएं वजरासन का भ्यास पैरों के दर्द को खतम करेगा ज्यादा चलने से, दोड़ने भागने से जो दर्द होता है वो ठीक हो जाएगा अंत में पश्चिमोतान आसन का भ्यास अवश्य करें श्वास बरते हुए दोनों हाथों को उपर उठाएं श्वास बाहर छोड़ते हुए पैर के अंगूठों को पकड़ने का परियास करें नहीं तो जहां से भी आप पैर पकड़ पाएं वहीं से पकड़ लें जहां भी सुविदा हो आपकी और आगे चुप जाएं कोशिश करें माथा गुटनों पर लग जाएं पेट को जंगाओं पर चिपका दें और लगबख 20 से 25 सगिन इस आसन को रोपने का परियास करें और अपनी प्रार्थना के साथ अभ्यास को खतम करें अपने इस्ट का नाम लें गुरू का नाम लें परमात्मा को स्मर्ण करें महादेव शिवशंकर का नाम लें जो की योग के महागुरू है वो ही आपके सब रोगों को कस्टों को हरने वाले होंगे धन्यवाद ओम नमस्शिवाए